हालो फ्रेंट्स वेलकम बेक तो मैं चैनल मैं हूँ कावया फ्रम कावया स्टाइल कैसे हूँ आप लोग थमनेल देखके आपको पता चल गया होगा कि मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मेरा पॉपल हॉल और उसमें मैंने बहुत सारी प्रोड़क्स मगवाई हैं जैसे स्किन केर प्रोड़क्स हैं और मेकप के प्रोड़क्स हैं तो आराम से चाई नाश्ता लेके बैठ जाएगा बहुत ही अच्छे वाले प्रोड़क्स हैं न्यूली लांच कुछ-कुछ प्रोड़क्स हैं वो मैं वीडियो पर उसके पहले अगर आप नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और अगर यह वीडियो मेरे पसंद आई हो तो प्लीज लाइक, शेर और कमेंट कर दीजेगा बेल नोटिफिकेशन को अन कर दीजेगा ताकि इस टाइब के वीडियो आए तो आपको तुरंट नोटिफाई हो जाए और एक बात अगर ये वाला मेक अप लुक आप सोच रहे हैं कि कहां मैंने क्रियेट किया है और कभी आने वाला है चैनल पे तो ये वाला मेक अप लुक मेरे यूट्यूब चैनल पे नहीं इंस्टाग्राम हैंडल पे आएगा तो आप वहां पे मुझे फॉलो कीजिए और वहां पे आपको इस टाइब के बहुत सारे वीडियो स्किन केर के रिलेटेड वीडियो आपको देखने के लिए मिलेंगे तो अब सीधा चलते हैं हमारे वीडियो पे तो लेट्स बिगन बहुत ही अच्छा वाला है मैंने इसके बारे में सोना था तो मैंने सोचा यह मंगवाओ क्यूंकि यह है जेल जैसे फॉर्म में आता है ऑईली स्किन वालों के लिए बहुत ही अच्छा वाला यह प्रोडाक है और आप इसकी कंसिस्चंसी देख सकते हो यह देखो पूरा गिरने वाला था ओमाइगाड कितना यह मिन्स इसका टेक्शर आप देख सकते हो मैं आपको दिखा देते हूँ इसका जो टेक्शर है वह यह देखिये एकदम जल जैसा टेक्शर है बहुत ही अच्छा है और इसकी जो स्मेल है वह बहुत ही स्ट्रॉबेरी जैसे है तो फॉस्ट मेरा यह प् आपको इसकी जो शेल्फ लाइफ है वो आपको दो साल की मिलेगी तो पर्पल पे दो डिसकाउंट्स चलते रहते हैं मैंने आई हाट ब्यूटी सेल जो अभी चल रहा था था थोड़े दिन पहले उसमें मैंने यह सब प्रोड़क्स मंगवाए थे बट मेरे पास उतना टाइम था तो मैं यह वाला वीडियो आपके साथ शेयर नहीं कर पाई अब मैंने सोचा कि मैं आपके साथ थोड़ा बहुत शेयर कर लोग क्योंकि थोड़े प्रोड़क्स मेरे और आने वाले थे तो मैंने सोचा साथ मैं आपको सब प्रोड़क्स के दिखा दू तो यह हो गया हमा अब ही आने वाले हैं तो डिसकाउंट्स चालो के चालो रहते हैं तो आपको बहुत ही अच्छी रेट्स में प्रोड़क्त और मेकप की प्रोड़क्त दोनों मिल जाए। नेक्स्ट प्रोड़क्त है वो है वड़क्त ब्रोड़क्त अजात सोचा कमपर तो जंटीज दीज़त sister की बहुत होतीन तो इस टाउच प्रोड़किशी सर्ण Fest के आपको यह स Espでは क्रिम बेज में प्रोड़क्त की मिल जाएका। MRP 195 है एक पॉपल पर डिसकांट चलते है तो आपको बहुत ही अच्छी रेट्स में मिल जाएंगे नेक्स्ट प्रोड़क है यह है गुडवाइप का लाइम एंड बेसल डिप क्लिंजिंग स्क्रब है पारेता है, पुड़की रेक्ट टहते हैं रेक्याद काशी इंग। बहुत ही हाँ बहुत ही काम लगता है एंको इसनातफम करें इस के कि हैँ करें बहुत है कि अए क्लिंग कर देशाएं ने का जाया है इसकी भी shelf life आपको दो साल की मिलेगी 195 MRP है और आपको पता ही है कि no paraben, no sulfate, no cruelty free product है इसका भी इस type का ही cream base में है आपको आप देख सकते हो इस type की है और इतना सारा product आपको मिल जाता है और इनके जो granules है वो भी बहुत ही छोटी छोटे आते हैं तो बहुत ही अच्छा होगा है वो गुडवाइप्स का नरोली प्लस पाटी ग्रेन स्किन क्लेरिफाइंग प्लस पोर क्लिंजिंग टोनर है यह भी इनका new launch product है मैं सोच रही थी कि यह भी अच्छा होगा तो मुझे ट्राइ करना था इसलिए मैं नहीं मंगवाया इसमें भी आपको दो साल तक की आपको shelf life मिल जाएगी यहां पर लिखा हुआ है mention किया हुआ है इनके benefit यहां पर लिखे हुए ingredients यहां पर लिखे हुए है और आपको इसकी MRP है 245 बट आपको इस पर discount मिल जाएगा 120 ml बिल जाएगा प्रोड़क आपको और यह अभी तक seal pack आप देखे तो इस टैप के इसकी packaging आती है पोपल पे यह देखें आउटर बॉक्स packaging है और इंडर में आपको एक मिल आपको दिखाई देखें इस टैप का है यह तो यह हो गया मेरा इसके बाद है good vibes का पत्चोली प्लस साथर वर्ड फाइट रिंकल्स प्लस ब्लेमिशिस टोनर और यह भी इनका न्यू प्रोड़क है और मैं ट्राइ करना चाहते थी इसलिए मैंने मंगवाया इसकी भी आपको shelf life दो साल तक के मिल जाएगी 245 MRP रेट है और 120 ml आपको मिल ज इसलिए जल और यह भी with hyaluronic acid नेट वेट आपको 100 gram मिलेगा इसमें आपको shelf life 3 years तक की मिल जाएगी और इसकी भी 249 MRP है इसमें आपको पते ही है कि इसपे discount होते तो मिल जाते आपको बहुत ही अच्छी रेट में suitable for normal to dry skin है जल बेज है यह वाला तो मैंने सूचा मैं आपको देखती हूँ मुझे ट्राइ करना था है आपको पता ही होगा कि बहुत ही यूस्कूल होता इसकिन के लिए तो मैंने यह भी मैंने मंगवाया है और इनके पास था बट बीच में खतम हो गया था यह देखें ट्रांस्परिंट जिसा है जल एक मिनट आपको मैं कैसा यह देखें देख सकते हो बहुत ही अच्छा से कंसिस्टनसी है इसकी और आरहाम से यह एब्सॉर्ब भी हो जाता है चिप चिप नहीं लगता है इसको लगाने के बाद तो इसलिए मैंने यह वाला मंगवाया था नेक्स्ट जो मैंने मंगवाया है डर्म डॉक का मॉशराइ अबर मॉशराइ शर्म विट सोडियूम हैलरोनेट और इसमें आपको नेट वॉल्यूम 10 ml का मिलेगा और इसकी शल्फ लाइफ आपको तीन साल तक के मिलेगी 599 M.R.P. और यह अगर आपके डर्क सर्कल्स हो या पफिनेस अपके अपके अंडर आई एरिया पे एक पर करने म और इस टाइप का इसका जल बेज है फर्मला आप देख सकते हो तो बहुत ही अच्छा वाला है अगर आप अच्छाते हो तो प्रोडक्स प्रोडक्स जो मंगवाय थे खता हो गया आप जितने भी है वो मेकप प्रोडक्स है फर्स्ट जो मैंने मंगवाया है वह NYB का CC क्रीम विथ SPF 20 यह भी इनका न्यू लांच प्रोडक्स है और इसमें मेरा जो शेड है वह 149 इसकी MRP है 27 ग्राम आपको इसका नेटवेट मिल जाएगा प्रोडक्स और इसका जो शेड है आपको दिखा देती हूं इस टैप का है बट यह लाइट है मेरे सिकिन से देखेंट इसके जो कवरेज हैँ अच्छी है राएट अच्हे से यह बलैंग भी हो रहा है तो ट्रै करती हैं मेरे कोई तो बहुत ही अच्छा वाला प्राइमर है और इसमें आपको 15 ग्राम प्रोडक्ट मेल जायेगा 235 रेट है और इसकी पहले पाकेजिंग दूसरी थी अधीड है जो के नहीं है इनकी पाकेजिंग तो बहुत ही अच्छा वाला प्रोडक्ट है Yang Canc gw मैंने स्टेक वर की कि दो नेल पेंट बंगवाए थी और बहुत ही अच्छे शेड है आप देख सकते हो यह मैं कोई मेरे मेकप लूप में ट्राइ करूंगी तो आपको दिखाऊंगी बहुत ही अच्छे वाले शेड्स है जो प्रोड़क है वो स्टेक वर की कि चिक गर्ल ब्ल इसकी आपको शेल्फ लाइफ थी यर्स तक की मिल जाएगी 5.5 ग्राम प्रोड़क मिल जाएगा 270 MRP रेट है बर डिस्काउंट्स चलते हैं तो आपको बहुत ही अच्छे रेट्स में मिल जाएंगे अब इस टाइप की इसकी इनर पैकेजिंग है देख सकते हो और यह देख यह दो जाएगे साथा तो बहुत ही अच्छा प्रोड़क है इनके यह भी न्यूली लॉट्च प्रोड़क है अभी तो यह एक ही शेड मगवाया था जस्ट चे करने के लिए कि किस टाइप का है यह आई शेड़ पैंसिल है और यह भी इनका न्यू लाँच प्रोड़क है और इसमें जो शेड है वो All The Revenue 12 शेड मेरा और इसकी जो MRP है वो आपको 235 है शेल्फ लाइफ आपको 4 साल तक की मिल रही है और 1.5 ग्राम प्रोड़क मिलेगा आपको बट यह बहुत ही पिग्मेंटेड है मैंने मेरे एक मेकप लुक में लास्ट जो मैंने मेकप लुक मेरा किया था उसमें यह मैंने ट्राइ की थी आप चेक आउट कर सकते हो और आपको यह देख सकते हो यह देखे कितना अच्छा कलर है यह सीद कलर है पिकॉक ब्लू जैसा आप बोल सकते हो बहुत ही अमेजिंग है और यह ब्लेंडेबल है देखें पिग्मेंटेड कितनी अच्छी है यह इसकी तो इससे भी मुझे एकाईलो क्रियेट करना है नेक्स्ट मैं अच्छे से यह ग्लाइड हो जाती है बहुत ही एजी जो मंगवाई है वो स्टेकवर्की की आई पेंसिल अभी यह भी न्यू लाँच हुई है इसमें जो शेड है शेड नमबर टू और पॉपल शेड है लाइट पॉपल आप लाइलेक शेड बोल सकते हो बड़की मुझे बहुत ही अच्छी लगी यह आपको शापन करने पड़ेगी और इस टाइम का इसका कलर है मैं आपको दिखा देखते हुई हम देखिए कितना अच्छा कलर है पॉपल और आराम से यह ग्लाइड हो रही है तो यह हो गया मेरा लास्ट प्रोड़क और यह भी इनका न्यू ल आपको यह वाल पसंद आया होगा और यह वीडियो आपको हेल्फुल लगी हो और पसंद आया हो तो प्लीज लाइक शेयर और कमेंट ज़र से कीजेगा अगर चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजेगा इस टाइब के आपके लिए हॉल्स और एवन मेकप टिटोरि